C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब, Sitar.
सबक नंबर नौ। Museum ki sair. सफ़ा तिहत्तर। school में आज Bachche बहुत Khush थे। कुछ Bachche तो इतने Khush थे कि वो खाने के वक्फे में बात भी कर रहे थे और उनकी बातें साफ-साफ सुनाई दे रही थीं। आज school में Shor भी कम था, जिसकी वजह से अरशद और मरियम की बातें बिल्कुल साफ-साफ सुनाई दे रही थीं। अरशद, मैम कह रही थी कि हम लोग डॉक्टर APJ Abdul Kalam Memorial घूमने जाएँगे। मरियम हैरत से, ये कौन थे? अरशद, जब हम कल Memorial जाएँगे तो मैम से पूछेंगे कि ये कौन थे। सफ़ा चौहत्तर। सारे Bachche दूसरे दिन तैयार होकर वक्त पर school पहुँच गए और बहुत Khush थे। वो घर से अपने पसंद के खाने भी साथ लाए थे। तभी बस आ गई और मैम ने उनको बस में बिठा दिया। कुछ ही देर में Bachche APJ Abdul Kalam Memorial पहुँच गए। Bachche बस से उतरे और लाइनों में म्यूजियम के अंदर दाखिल हुए। दाखिल होते ही उन्हें एक kashti दिखाई दी। मरियम, मैम, यहाँ kashti क्यों रखी है, जबकि रात में मेरी वालदा ने APJ Abdul Kalam के बारे में बताया कि वो बहुत बड़े साइंसदां थे और उनको लोग Missile Man भी कहते थे। मैम, आपकी वालदा ने बिल्कुल सही बताया, वो एक बहुत बड़े साइंसदां थे। kashti जो यहाँ रखी हुई है ये उनके वालिद मोहतरम ज़ैनुल आबिदीन की है, जिसे वो मछली पकड़ने वालों को किराए पर दिया करते थे। इसी निस्बत से ये यहाँ रखी हुई है। डॉक्टर APJ Abdul Kalam का बचपन यहीं गुजरा। सफ़ा पिछहत्तर। डॉक्टर APJ Abdul Kalam की पैदाइश 15 अक्टूबर 1931 को Tamilnadu के जिला Rameshwaram के एक छोटे से गाँव Dahnushkoti में हुई। इब्तिदाई तालीम के दौरान APJ Abdul Kalam अपने मोहल्ले में अखबार तकसीम करते थे। Bachche कुछ आगे बढ़े तो उन्होंने मुख्तलिफ किस्म के मिसाइल देखे। राहुल, मैम, उन्होंने साइंस में कैसे दिलचस्पी लेनी शुरू की? मैम, डॉक्टर APJ Abdul Kalam अपनी इब्तिदाई तालीम के बाद जब Madras इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से खलाई साइंस में ग्रेजुएशन कर रहे थे, उस वक्त उनकी दिलचस्पी बढ़ी।
इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी Isro में काम करते हुए डॉक्टर APJ Abdul Kalam ने सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी S L V dash three की Tarakki में अहम किरदार अदा किया। ये भारत की खलाई कोशिशों में अहम Haisiyat रखता है। बच्चों, डॉक्टर APJ Abdul Kalam यही नहीं रुके, बल्कि उन्होंने 1974 में भारत के पहले Atom Bomb का तजुर्बा किया, जिसकी वजह से उन्हें पूरी दुनिया में शोहरत मिली। सफ़ा छिहत्तर। उनके इसी शौक, मेहनत और लगन की वजह से मिसाइल टेक्नोलॉजी के मैदान में भारत ने खुद मुख्तारी हासिल की। अग्नि, पृथ्वी, आकाश, नाग और त्रिशूल जैसे मिसाइल डॉक्टर कलाम साहब ही की कयादत में बनाए गए। Bachche और आगे बढ़े तो उन्होंने Sitar देखा। आमना, मैम, ये Sitar यहाँ क्यों रखा है? मैम, APJ Abdul Kalam को मौसीकी से बहुत लगाव था। उन्हें Sitar बजाना बहुत पसंद था। Bachche बहुत Khush थे। आखिर में आसिफ ने मैम से पूछा, आसिफ, मैम, मैंने सुना है कि वो हमारे सदर जमहूरिया भी थे। मैम, जी हाँ, आपने सही सुना है। वो 26 जुलाई 2002 से 24 जुलाई 2007 तक हिंदुस्तान के सदर जमहूरिया रहे हैं। डॉक्टर APJ Abdul Kalam बच्चों से बड़ी मोहब्बत करते थे। सफ़ा सतहत्तर, वो बच्चों से मिलते, उनसे सवालात करते और ताकीद भी करते कि इल्म हासिल करने के लिए सवालात करना ज़रूरी है। वो कहते थे कि बच्चों को सवाल करने दें। हर बच्चा बहुत सारे Khwab लेकर पैदा होता है। उन्होंने school के बच्चों को नसीहत करते हुए कहा था कि किताबों और अजीम इंसानों को अपना दोस्त बनाएँ। वो ये भी कहते थे कि ज़िंदगी का बुनियादी मकसद Khush रहना है। डॉक्टर APJ Abdul Kalam का कौल है कि हर छोटी मुस्कुराहट किसी के दिल को छू सकती है। बच्चा अपनी सलाहियत को परवान चढ़ाकर Mulk की Tarakki में हिस्सा लेता है, खुद भी Khush होता है और दूसरों को भी खुशी देता है। आज का दिन बच्चों की ज़िंदगी का अहम दिन था। म्यूज़ियम घूमने के बाद Bachche खुश-खुश अपने घर वापस आ गए।
सफ़ा नंबर अठहत्तर। मश्क, पढ़िए और समझिए। वक्फा, मोहलत, कौल, बात, kashti, नाव, साइंसदां, साइंस का इल्म जानने वाला, निस्बत, ताल्लुक, इब्तिदाई, शुरुआती।
शोहरत, नामवरी, चर्चा, खुद मुख्तारी, आज़ादी, क़यादत, रहबरी, रहनुमाई, सदर जमहूरिया, किसी जमहूरी रियासत का सरबराह, ताकीद, ज़ोर देना, कौल, बात। सफ़ा नंबर उन्नासी। सोचिए और बताइए। एक, अरशद और मरियम आपस में क्या बात कर रहे थे? दो, Memorial में kashti के बारे में मैम ने क्या बताया? तीन, डॉक्टर APJ Abdul Kalam ने किन चीजों पर तजुर्बे किए? चार, डॉक्टर APJ Abdul Kalam बच्चों को क्या ताकीद करते थे? पाँच, डॉक्टर APJ Abdul Kalam के नज़दीक ज़िंदगी का बुनियादी मकसद क्या था? छह, आप किस तरह Khush रहते हैं और किस तरह दूसरों को खुशी फराहम कर सकते हैं? सफ़ा नंबर अस्सी। इन जुमलों को सही लफ्जों से मुकम्मल कीजिए। एक, school में आज Bachche खाली जगह थे, परेशान या Khush. दो, आज खाली जगह भी बहुत कम था, Shor या खामोशी। तीन, मैम ने उन्हें खाली जगह में बिठा दिया, कार या बस। चार, डॉक्टर APJ Abdul Kalam एक बहुत बड़े खाली जगह थे, साइंसदां या तारीखदां। पाँच, उनको लोग खाली जगह भी कहते थे, Missile Man या मैकेनिक। हर लफ्ज के सामने तीन लफ्ज दिए हुए हैं, उनमें से उस लफ्ज के मुतज़ाद को खाली जगह में लिखिए। पसंद, अच्छा, बुरा, नापसंद। रात, सूरज, दिन, सुबह। पैदाइश, मौत, मर्ज, सेहत। छोटा, लंबा, बड़ा, मोटा। गाँव, घर, झोपड़ी, शहर। सफ़ा नंबर इक्यासी। पढ़िए, समझिए और लिखिए। Bachche खाने के वक्फे में बात कर रहे थे। Bachche बस से उतरे और लाइनों में म्यूजियम के अंदर दाखिल हुए। डॉक्टर APJ Abdul Kalam बच्चों से बड़ी मोहब्बत करते थे। इन जुमलों में कर रहे थे, उतरे, दाखिल हुए, करते थे, ये ऐसे लफ्ज हैं जिनसे किसी काम का करना या होना मालूम होता है। ऐसे लफ्जों को फेल कहते हैं। आप नीचे के जुमलों को ब्रैकेट में दिए गए फेल के मुताबिक मुकम्मल करके लिखिए। मैम ने बच्चों से खाली जगह कहना। सभी Bachche अपने साथ अपनी पसंद के खाली जगह लाना। कल आपने म्यूजियम में क्या खाली जगह, देखना। Museum ki sair से आपने क्या खाली जगह सीखना। मिसाइल डॉक्टर APJ Abdul Kalam की क़यादत में खाली जगह बनाना। वो लफ्ज़ जिससे किसी काम का होना या करना मालूम हो उसे फेल कहते हैं। सफ़ा नंबर बयासी। सही बयान पर सही और गलत बयान पर गलत का निशान लगाइए। एक, APJ Abdul Kalam मुंबई में पैदा हुए। दो, APJ Abdul Kalam अपने मोहल्ले में अखबार तकसीम करते थे। तीन, उन्हें गिटार बजाना बहुत पसंद था। चार, APJ Abdul Kalam हिंदुस्तान के सदर जमहूरिया भी थे। कीजिए। सबक में आपने एक लफ्ज पढ़ा है, साइंसदां। इसके मायनी है साइंस का इल्म रखने वाला। ये लफ्ज दो लफ्जों यानी साइंस प्लस दां से मिलकर बना है। इसी तरह आप भी नीचे दिए गए लफ्जों के आगे दा लगाकर लिखिए। कानून प्लस खाली जगह नया लफ्ज, नुक्ता प्लस खाली जगह नया लफ्ज, मिजाज प्लस खाली जगह नया लफ्ज, कद्र प्लस खाली जगह नया लफ्ज, इल्म प्लस खाली जगह नया लफ्ज। सफ़ा नंबर तिरासी। इन तस्वीरों पर दो जुमले लिखिए। दी गई तस्वीरें हैं APJ Abdul Kalam, school, Rashtrapati Bhavan, parliament. सफ़ा नंबर चौरासी। नीचे दी गई तस्वीरों को देखकर उनके पेशों के नाम लिखिए। यहाँ अलग-अलग तस्वीरें दी गई हैं जिनमें अलग-अलग लोग मौजूद हैं। इन्हें देखकर आप उनके पेशे के बारे में खाली जगह में लिखिए। पहेली, जागो तो वो पास ना आए, सो जाओ तो रूप दिखाए। असातिज़ा के लिए हिदायत। तलबा को तस्वीरों की मदद से पढ़ने के मवाक़े दिए जा सकते हैं। APJ Abdul Kalam के म्यूजियम को दिखाया जा सकता है और उस पर चंद जुमले लिखवाए जा सकते हैं।
अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की उर्दू की समई दरसी किताब Sitar. समई रिकॉर्डिस्ट मयंक कुमार। निर्माण सहयोग चेतना शर्मा। समई फनकार सुंबुल शकील और फरहान अली नकवी। हिदायत और तख्लीक कार विमलेश चौधरी। ये किताब C I E T N C E R T नई दिल्ली भारत के जरिए पेश की गई।